नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में अभ्यर्थियों को जिला आवंटित। बिहार सरकार ने की आठ जिलों में नए प्रभारी सचिवों की तैनाती। जूनियर राष्ट्रीय वुशु चैंपियनशिप में बिहार के नाम अब तक दस मेडल। हवाई अड्डों की सुरक्षा को लेकर तेईस एयरपोर्ट से मांगी गई रिपोर्ट। इंडिया और वेस्टइंडीज के बीच चौथे टी ट्वेंटी मैच में फ्लोरिडा के पिच का ये रहेगा हाल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में अभ्यर्थियों को जिला आवंटित। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने बिहार लोक सेवा आयोग की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के लिए आवेदन किया है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बीते दिन बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को जिला आवंटित कर दिया गया है। हालांकि अब परीक्षा केंद्र की जानकारी नहीं दी गई है। इसकी जानकारी एडमिट कार्ड के साथ दी जाएगी, जो कि परीक्षा के चार दिन पहले जारी किए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों का परीक्षा केंद्र पर आंखों की पुतली और चेहरे का भी मिलान किया जाएगा। वहीं अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर ढाई घंटे पहले रिपोर्टिंग करनी होगी और एक घंटे पहले कक्ष में प्रवेश करना होगा। वहीं कदाचार करने वालों को आगे की परीक्षा से वंचित रखा जाएगा। सूबे में बारिश की कमी का आंकड़ा उनतीस प्रतिशत पर पहुंचा। पिछले दस दिनों से बिहार के कई जिलों में बारिश हो रही है। यही वजह है कि सूबे में बारिश की कमी के आंकड़े के ग्राफ में बदलाव देखने को मिल रहा है। बता दें कि वर्तमान में पिछले दस दिनों से हुई बारिश के बाद बारिश की कमी सामान्य से उनतीस प्रतिशत बनी हुई है। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र के द्वारा मिले आंकड़ों के अनुसार जून से इकतीस जुलाई तक सूबे में मात्र दो सौ तिरसठ मिलीमीटर बारिश हुई थी। उस दौरान बारिश की कमी सामान्य से अड़तालीस प्रतिशत रही थी, जो अब घटकर उनतीस प्रतिशत पर पहुंच चुकी है। बता दें कि पिछले दस दिनों में राज्य में एक सौ इक्यावन मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। हालांकि अब भी राज्य में बारिश का विस्तार सामान्य नहीं है। हालांकि इन सबके बाद भी राहत की बात यह है कि मौसम विभाग के अनुसार राज्य के कई जिलों में आने वाले तीन से चार दिनों में झमाझम बारिश के आसार जताए गए हैं। Patna Metro के Priority Corridor के पांच स्टेशनों पर जन सुविधाओं को लेकर Tender हुआ जारी। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन की ओर से Patna Metro के कॉरिडोर दो स्थित Priority Corridor के पांच स्टेशनों पर स्ट्रक्चर सहित अन्य सुविधाओं को विकसित करने के लिए निविदा जारी कर दी गई है, जिसके लिए पच्चीस सितंबर तक आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस कार्य पर करीब पचहत्तर करोड़ रुपए खर्च आने का अनुमान लगाया गया है। मालूम हो कि इसका काम निविदा की स्वीकृति और वर्क ऑर्डर के बाद दो सालों में पूरा किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन पांच स्टेशनों पर स्ट्रक्चर सहित अन्य सुविधाओं को विकसित किया जाएगा, उनमें मलाही पकड़ी, खेमनी चक, भूतनाथ, जीरो माइल और न्यू आईएसबीटी स्टेशन शामिल है। ये सभी स्टेशन एलिवेटेड हैं। बिहार सरकार ने की आठ जिलों में नए प्रभारी सचिवों की तैनाती। बीते दिन कैबिनेट विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार सरकार के द्वारा आठ जिलों में नए प्रभारी सचिव को तैनात किया गया है। बता दें कि जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार जिन आठ जिलों में जिन नए प्रभारी सचिवों की नियुक्ति की गई है, उनमें आईएएस अफसर डॉक्टर विजय लक्ष्मी एन को समस्तीपुर का प्रभारी सचिव बनाया गया है, तो वहीं एन श्रवण कुमार को बक्सर, अभय कुमार सिंह को मधुबनी, जय सिंह को लखीसराय, संजय कुमार सिंह को जमुई, विनोद सिंह गुंजियाल को कैमूर, मोहम्मद सोहेल को शिवहर और वैद्यनाथ यादव को शेखपुरा जिला का प्रभारी बनाया गया है। अब साल में चार बार शिक्षक व विद्यार्थियों को किए जाएंगे पुरस्कृत। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा आदेश जारी कर यह कहा गया है कि अब राज्य के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों, प्रधानाध्यापकों और विद्यार्थियों को साल में चार बार पुरस्कृत किया जाएगा, जो कि 15 अगस्त, 26 अगस्त, गांधी जयंती और शिक्षा दिवस पर निर्धारित है। इसके अलावा पुरस्कार त्रैमासिक आधार पर भी दिए जा सकते हैं। मालूम हो कि इस आदेश के अनुसार इस बार पुरस्कार की श्रेणी में विद्यार्थियों को भी रखा गया है। हालांकि इस पुरस्कार के लिए कैटेगरी भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत नवाचार, कंप्यूटर तकनीक, खेल कूद, स्वच्छता, विद्यार्थियों की उपस्थिति, तकनीकी और विज्ञान को आधार बनाया गया है। इन पुरस्कारों में प्रत्येक कोटि के लिए प्रत्येक जिले में कम से कम 10 नामों की सूची बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को भेजा जाएगा। sanitizer की आड़ में 10 लाख का शराब बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। एक तरफ जहां शराब तस्कर के द्वारा शराब तस्करी के नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा, तो वहीं दूसरी ओर उत्पाद विभाग की ओर से भी इन शराब तस्करों को पकड़ने की जी तोड़ कोशिश की जा रही है। बता दें कि ताजा मामला बिहार की राजधानी पटना के कदम कुआं क्षेत्र के धराहरा कोठी का है, जहाँ कदम कुआं थाने की पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए एक मकान से sanitizer की आड़ में शराब का अवैध कारोबार का भंडा फोड़कर भारी मात्रा में विदेशी शराब की खेप को बरामद किया गया है, जिसकी बाजार में कीमत 10 लाख से ज्यादा की आंकी जा रही है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा कई वाहनों को भी जब्त किया गया है। हालांकि इस दौरान तस्कर भागने में सफल रहे और फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच में जुटी है। बता दें कि इस बात की जानकारी टाउन डीएसपी अशोक कुमार सिंह के द्वारा दी गई है। हवाई अड्डों की सुरक्षा को लेकर 23 एयरपोर्ट से मांगी गई रिपोर्ट। सिविल विमानन निदेशालय के द्वारा हवाई अड्डों की सुरक्षा को लेकर 23 जिलों से 23 एयरपोर्ट की कार्रवाई रिपोर्ट की मांग की गई है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार हवाई अड्डों की सुरक्षा को लेकर अलग अलग लोगों के द्वारा हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। इसी को लेकर हाईकोर्ट के निर्देश पर सिविल विमानन निदेशालय के द्वारा रिपोर्ट की मांग की गई। इसके अलावा कोर्ट की ओर से इन हवाई अड्डों से अतिक्रमण हटाने और सुरक्षा को दुरुस्त करने का भी निर्देश दिया गया है। इसमें पूर्णिया एयरपोर्ट की जमीन अधिग्रहण में कुछ समस्या होने की बात भी कही गई है। इसके अलावा रक्सौल रनवे पर कृषि कार्य करने की भी बात और फारबिसगंज जोगबनी एयरपोर्ट को अतिक्रमण मुक्त कराने की भी बात कही गई है। सप्ताह में तीन बार कॉलेज का निरीक्षण होगा सुनिश्चित। शिक्षा विभाग की ओर से राज्य के विश्वविद्यालयों को निर्देश जारी करते हुए कहा गया है कि बिहार के सभी पारंपरिक विश्वविद्यालयों के कुलपति और उनके अधीनस्थ पदाधिकारी अंगीभूत एवं संबद्ध कॉलेजों का निरीक्षण करेंगे।
और निरीक्षण का शेड्यूल इस तरह रखा जाएगा कि प्रत्येक कॉलेज का सप्ताह में तीन बार निरीक्षण किया जा सके। बता दें कि कुलपतियों को यह निर्देश दिया गया है कि निरीक्षण के दौरान कॉलेजों के शैक्षणिक और प्रबंधकीय गतिविधियों पर पैनी नजर रखी जानी चाहिए। इसके साथ ही कुलपति रोजाना अपने अधीनस्थ सरकारी और संबद्ध कॉलेजों के प्राचार्यों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बातचीत करेंगे। इन सबके अलावा शिक्षा विभाग की ओर से यह भी कहा गया है कि जिन भी कॉलेजों में विद्यार्थियों की उपस्थिति कम पाई जाती है, उन कॉलेजों के प्राचार्यों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्यवाही की जाएगी। वहीं अगर जरूरत पड़ती है तो उनकी सेवा को भी समाप्त किया जा सकता है। स्वतंत्रता दिवस पर सुरक्षा को लेकर रेल पुलिस सतर्क। स्वतंत्रता दिवस को लेकर रेल पुलिस के द्वारा सतर्कता बरतते हुए स्टेशन और प्रमुख ट्रेनों में रेल पुलिस सहित अतिरिक्त बलों की तैनाती कर दी गई है। बता दें कि इस दौरान जवान सादे कपड़े में लगातार गश्ती करते रहेंगे। वहीं इसके अलावा डॉग स्क्वाड ट्रेन सहित स्टेशन के सर्कुलेटिंग एरिया की जांच करने का भी काम कर रहे हैं। सभी कामों को पूरा करने के लिए आरपीएफ के जवानों और सीसीटीवी कैमरों की मदद ली जा रही है। इस बारे में रेल एसपी अमृतेंदु शेखर ठाकुर के द्वारा बताया गया कि स्वतंत्रता दिवस के अलावा वर्तमान में श्रावणी और मलमास मेला भी चल रहा है। ऐसे में सुरक्षा को लेकर रेल पुलिस पूरी तरह से मुस्तैद है। इस दौरान अधिकारियों की सुरक्षा में किसी भी तरह की कोताही नहीं बरतने का निर्देश दिया गया है। Bhojpuri Queen Rani Chatterjee ने मुंबई पुलिस से इस वजह से लगाई गुहार। भोजपुरी फिल्मों में अपनी शानदार एक्टिंग से सभी के दिलों पर राज करने वाली Bhojpuri Queen Rani Chatterjee को बेहद गंदे मैसेज आ रहे हैं, जिससे उनके लिए गंदी और ओछी भाषा का इस्तेमाल किया जा रहा है। इससे परेशान होकर Rani Chatterjee के द्वारा मुंबई पुलिस से गुहार लगाते हुए मदद की मांग की गई है। उनके पोस्ट पर फैंस रिएक्ट कर रहे हैं और ऐसा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग कर रहे हैं। दरअसल Rani Chatterjee के द्वारा अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर यूजर आईडी जो कि सुरेश कुमार झा के नाम से है, उसका स्क्रीनशॉट शेयर किया गया है और लिखा है कि फिर नई फेक आईडी से तुम आ गई, अब तुम तैयार हो जाओ जेल जाने के लिए। इसके साथ ही उन्होंने मुंबई पुलिस से हेल्प मांगी है और कहा है कि मैसेज करने वालों को जल्द रोका जाए। जूनियर राष्ट्रीय वुशु चैंपियनशिप में बिहार के नाम अब तक 10 मेडल। बिहार की राजधानी पटना के पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में 7 अगस्त से 22वीं राष्ट्रीय वुशु चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है, जो कि 12 अगस्त तक चलने वाला है। बता दें कि इस चैंपियनशिप में देश के 28 राज्यों के करीब 1200 खिलाड़ियों ने भाग लिया, जिनमें से बिहार के 50 खिलाड़ी शामिल है। इस प्रतियोगिता को लेकर बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन संकरन के द्वारा ईटीवी से हुई खास बातचीत में जानकारी देते हुए बताया गया कि अब तक इस प्रतियोगिता में बिहार के खिलाड़ियों के नाम दस मेडल हो चुके हैं, जिनमें से चार गोल्ड मेडल है। उन्होंने बताया कि इस साल की तुलना में पिछले साल बहुत ही कम मेडल आया था। पिछली बार ज्यादा से ज्यादा पांच मेडल बिहार के नाम हुए थे। ऐसे में इस वर्ष की परिस्थिति को देखते हुए ऐसा लगता है कि इस बार बिहार के नाम कम से कम पंद्रह मेडल होंगे।
नगर निकायों को विकास कार्य के लिए मिले इतने रुपए। राज्य के सभी नगर निकायों में विकास के कार्य किए जा सके, इसके लिए चालू वित्तीय वर्ष 2023-24 में पहली किस्त की राशि के तौर पर सात सौ छियानवे करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। बता दें कि इसमें से 19 नगर निगमों के लिए 307 करोड़ 21 लाख रुपए, तो वहीं एक सौ तिरपन नगर पंचायतों के लिए एक सौ छियानवे करोड़ अंठानवे लाख और अट्ठासी नगर परिषद के दो सौ इक्यानवे करोड़ पचासी लाख रुपए दिए गए हैं। इस संबंध में नगर विकास एवं आवास विभाग के द्वारा आदेश जारी कर दिया गया है। वहीं अब इनके खर्च का उपयोगिता प्रमाण पत्र 18 महीने के अंदर महालेखाकार कार्यालय को मुहैया कराना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सभी नगर निगम समेत अन्य सभी निकायों के लिए विभाग के स्तर से अलग अलग राशि आवंटित की गई है। पटना हाईकोर्ट में बढ़ी जजों की संख्या, तीन जजों का हुआ यहां ट्रांसफर। बहुत जल्दी पटना हाईकोर्ट में जजों की संख्या में बढ़ोतरी होने वाली है। दरअसल सुप्रीम कॉलेजियम जो कि जजों की नियुक्ति को लेकर निर्णय लेते हैं, उनके द्वारा विभिन्न हाईकोर्ट के जजों के ट्रांसफर के संबंध में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं, जिसके तहत पटना हाईकोर्ट में भी तीन जजों का ट्रांसफर किया गया है। वहीं पटना हाईकोर्ट के एक जज का ट्रांसफर कोलकाता हाईकोर्ट में कर दिया गया है। बता दें कि जिन तीन जजों का स्थानांतरण पटना हाईकोर्ट में किया गया है, उनमें गुजरात हाईकोर्ट के जज जस्टिस हेमंत एम प्रक्षक, कोलकाता हाईकोर्ट के जज जस्टिस विवेक चौधरी और तेलंगाना हाईकोर्ट के जज जस्टिस जी अनुपमा चक्रवर्ती के नाम शामिल है। वहीं पटना हाईकोर्ट के जिस जज का ट्रांसफर कोलकाता हाईकोर्ट में किया गया है, उनका नाम जस्टिस मधुरेश प्रसाद है। इंडिया और वेस्टइंडीज के बीच चौथे टी ट्वेंटी मैच में फ्लोरिडा के पिच का ये रहेगा हाल। कल यानी कि 12 अगस्त को इंडिया और वेस्टइंडीज के बीच चौथा टी ट्वेंटी मैच में फ्लोरिडा में खेला जाएगा। ऐसे में इस मैच को भारतीय टीम जीतकर वेस्टइंडीज की बराबरी करना चाहेगी। इन सबके बीच अगर हम पिच पर ध्यान दें तो लॉडर हिल फ्लोरिडा की पिच पर बल्लेबाजों को मदद मिलती है। बाउंड्री छोटी होने के कारण इस मैदान पर बल्लेबाज आसानी से रन बना सकते हैं। इस मैदान पर जैसे जैसे खेल आगे बढ़ता जाता है, पिच धीमी हो जाती है, गेंद रुक के बल्ले पर आएगी और स्पिन गेंदबाजों की मदद मिलती है। टॉस जीतने वाली टीम इस मैदान पर पहले बल्लेबाजी करना पसंद करती है। गौरतलब है कि इस मैदान पर 14 मैच खेले गए हैं। इस मैदान पर केवल दो बार दूसरी पारी में बैटिंग करने वाली टीम जीती है। इस पिच पर पहली पारी का औसत स्कोर एक सौ चौसठ है, वहीं दूसरी पारी का औसत स्कोर मात्र एक सौ तेईस रन है। ऐसे में इस मैदान पर टीमें टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करना ही पसंद करती है। अब CBSE दसवीं में नहीं मिलेगी टीसी। नई शिक्षा नीति के तहत केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि CBSE के द्वारा अब दसवीं का टीसी यानी कि स्थानांतरण प्रमाण पत्र नहीं दिया जाएगा, जिसका मतलब यह हुआ कि अब सीधा ग्यारहवीं में दाखिला होगा। यह नियम वर्ष 2024 के नए सत्र से सभी स्कूलों में लागू हो जाएंगे। बता दें कि बोर्ड के अनुसार दसवीं में अब टीसी देने का विकल्प खत्म हो जाएगा। ऐसे में अब अगर छात्र में स्कूल बदलकर किसी दूसरे स्कूल में ग्यारहवीं में दाखिला लेना चाहते हैं तो उसके लिए उन्हें टीसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। वहीं उच्च शिक्षा में दाखिले के लिए बोर्ड की ओर से बारहवीं के बाद टीसी और माइग्रेशन सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इसके साथ ही अब स्कूलों में हर दिन प्रगति रिपोर्ट बनाई जाएगी और सप्ताह में अभिभावकों को इसकी जानकारी दी जाएगी।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सदुल्लाह पलवी, मनीष सिंह, उमेश ऋषिदेव, नुन्नू गोलू कुमार, कमलेश शर्मा, रंजीत मिश्रा, संजीत कुमार सुमन, शिवम कुमार मिश्रा, मोहम्मद सकीर हुसैन, रविशंकर, मोटू रंगीला, मोहम्मद अफजल मंसूरी, राजकिशोर महतो, गोनर शर्मा, रोशनी खातून। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपका बिहार का पसंदीदा खेल कौन सा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।